वेरी गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज हम करेंगे सेट नंबर 25 जो कि Indian history से रिलेटेड है। सब टॉपिक रहेगा मौर्य काल, जो कि चला तीन सौ बाईस से 185 बीसी तक। Most important one to twenty question है, किसी न किसी एग्जाम में अपेयर हो चुके हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम में भी अपेयर हो सकते हैं। तो वन टू ट्वेंटी क्वेश्चन की ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको आप ध्यान से देखिए, स्किप आप ना कीजिए क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा फैक्टर रहते हैं क्वेश्चन में, वो भी स्किप हो जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वन टू ट्वेंटी क्वेश्चन है, फिर दस से बारह मिनट की वीडियो है। अगर आप इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें। यहाँ पर आपको डिफरेंट क्वेश्चनियर मिलेंगे, जैसे हिमाचल प्रदेश का GK, ancient Indian history, medieval Indian history, polity, geography, economy, art and culture. तो सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए बन चुकी है, प्लेलिस्ट में जाकर आप जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उनको भी आप देख सकते हैं और चैनल को आप सब्सक्राइब आप कर लें। स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? तो जो मेगास्थनीज था उसने भारत को सात श्रेणियों में विभाजित किया और मेगास्थनीज की जो बुक है उसका नाम है इंडिका। ठीक है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। आगे मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसमें मुख्यतः राजनीतिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है, तो ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। आगे मूव करते हैं हम थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? तो अशोक का जो साम्राज्य था वो अफगानिस्तान, बिहार और कलिंग तक था, बट श्रीलंका में इसका साम्राज्य स्थापित नहीं हो पाया। हालांकि अशोक ने अपने बेटे महेंद्र और बेटी को श्रीलंका भेजा था बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। आगे मूव करते हैं, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाया? तो पाटलिपुत्र को सबसे पहले अपना राजधानी बनाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। ऑप्शन फर्स्ट आपका ठीक हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य। आगे मूव करते हैं fifth question. Fifth question important है, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किस चीज़ से बना था? तो पाटलिपुत्र में स्थित है चंद्रगुप्त का महल जो कि मुख्यतः लकड़ी का बना था। ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा। Question number six most important. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जो बराबर की गुफाएं हैं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? तो सबसे पहले जो बराबर की गुफाएं हैं वो हम गया जिला में, बिहार में। ठीक है, तो सबसे पहले होम स्टे के रूप में इसका उपयोग किया गया आजीविकों द्वारा, तो फर्स्ट आपका ठीक हो जाएगा। आगे मूव करते हैं सेवन्थ क्वेश्चन, किस अभिलेख से साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? तो जो मरुधर दमन का जूनागढ़ अभिलेख है, इससे साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम जो वेस्टर्न आपका भारत है, इंडिया है, वहां तक फैला हुआ था। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। आगे चलते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। आठवां क्वेश्चन है, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया कौन सा है? तो देखिए अशोक के कई स्तंभ हैं, बट इसने खुद को मगध का सम्राट बताया है भाब्रू स्तंभ में। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा आपका, भाब्रू स्तंभ।
आगे मूव करते हैं हम नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहाँ पर आपको कुछ शासकों के नाम बताए हैं और उनके अलियास यानी अल्टरनेट नेम बताए हैं, तो मैच करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो चंद्रगुप्त थे, इनका जो एक और नाम था वो था सैंड्रोकोटम, बिंदुसार का था अमित्रघात, अशोक का था प्रियदर्शी और चाणक्य का था विष्णुगुप्त, ठीक है। तो जो लास्ट वाला चाणक्य है, इनको विष्णुगुप्त भी कहा जाता है, इस चीज़ को याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सिंगल लाइनर में भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि सेंड्रोकोटस या कोटम किसको कहा गया, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका चंद्रगुप्त को, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को अच्छे से आप समझ लीजिएगा। फोर इस टू वन क्वेश्चन है, वन लाइनर में भी अपेयर हो सकता है। आगे मूव करते हैं हम टेंथ क्वेश्चन की तरफ। टेंथ क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया किसके द्वारा? तो प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य। तो फ्रेंड्स ये थे one to ten top important question. अगर क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को आप लाइक आप जरूर करें और चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इसको आप सब्सक्राइब आप कर लीजिए। यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चनर देखने को मिलेंगे, हिमाचल जीके से लेकर कंप्लीट history, स्टैटिक जीके कंप्लीट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। आपके किसी भी एग्जाम का forty two forty six percent syllabus यहाँ से कवर हो जाएगा। तो प्लीज़ चैनल के साथ बने रहिए, जो भी वीडियो आए आप तक वो पहले पहुँचे, इसलिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब आप कर लीजिए, वीडियो को पूरा देखिए, आपके किसी न किसी जो टॉपिक है वहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट अपेयर्ड क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए। Thank you.